पूर्वे सिम् वसुन्द्रा राजे गट को ऐसा लगता है। वसुंधरा की ताज पोशी कर सकता है लेकिन बाबा बालकनात के दिल्ली बुलाए जाने के बाद से राजिस्थान में लिखी जा रही इस नई कहानी में ट्विस्ट आ चुका है दिल्ली में बड़ी अलचल को देखते वे वसुंधरा राजे ने भी अपनी चौसर बिछाना शुरू कर दिया है करीब 52 विधायक वसुंधरा राजे से मुलाकात करने उनके घर पहुँचे है ऐसे में अब चर्चा है कि राजे अबालाकमान को अपनी ताकत का एसास कराना चाहती है और बताना चाहती है कि वो ही राजिस्थान के असली महरानी है वसुंधरा के गर पर जिस तरह से एक के बाद एक विधायक पहुँच रहे हैं और मीडिया से बात कर वसुंधरा राजे को सीम बनाने की बात कर रहे हैं उससे साफ तोर पर जाहिर है कि वसुंधरा राजे अपने आगे किसी को भी सीम बनता नहीं देखना चाहती है बात चाहे बीजेपी के विधायक गोपी चंद मीरा की हो या फिर विधायक बाहदू सिंग कोली की हर कोई यही कह रहा है कि वसुंद्रा राजे ने अपने कारिकाल में राजिस्थान के लिए बहतर काम किया है तो बाकी विधायक या तो भागते दिखे या सीम का फैसला आला कमान पर छोड़ा है वसुंद्रा राजे की यहां से दावा किया जा रहा है कि वसुंद्रा से अब तक 52 विधायकों ने मुलाकात की है तो वही लूडी विधायक जोगराम पटेल वसुंद्रा के घर पहुंचे है बात करने से उन्होंने इंकार किया है तो वही बीजेपी क अब ऐसे में नजर हाई कमान के फैसले पर है कि आखिरकार कौन होगा राजिस्थान का दो होज़ा तेजिस का आपको क्या लगता है आप हमें जरूर बताईएगा कि राजिस्थान का अगला सीम कौन होना चाहिए वसुंधरा राजे बाबा बालकनाथ या फिर कोई और ब्यूरो रिपोर्ट राजिस्थान तक कर दो